हमें अल्लाह के यहाँ सर बसजूद होना चाहिए। उसका बहुत बड़ा एहसान है हम पर कि उसने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एक दफ़ा फिर मौका दिया है पाकिस्तान की खिदमत।
इनके कहने पे नवाज शरीफ इस्तीफा देगा। जाओ जाके क्रिकेट खेलो क्रिकेट। ये सियासत तुम्हारा काम नहीं है, ये मुल्क चलाना तुम्हारा काम नहीं है, तुम नहीं चला सकते।
गली गली में शोर है, सारा टब्बर चोर है।
वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को पांच रुकनी लार्जर बेंच ने नाअहल करार दे दिया है।
और आपको भी इस बात पे खुशी होनी चाहिए कि आपका ये पार्टी का सरबराह जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह उसका दामन साफ है। अगर निकाला भी तो किस बात पे निकाला? कोई डिस्क्वालिफिकेशन की कोई ये वजह बनती है?
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम Night Editioin और मैं हूं आपकी मेज़बान शाजिया ज़ीशान। नाज़रीन, दौलत और ताकत में नशा और मज़ा तो बहुत होता है, लेकिन इज़्ज़त सिर्फ किरदार से होती है। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा ज़्यादा इक़्तिदार हुक्मरानी में रहने वाले नवाज़ शरीफ के पास इस वक्त पैसा भी बहुत होगा और शायद ताकत भी, लेकिन कुदरती तौर पर मंज़र आम पर आने वाले पानामा लीक्स ने मुल्क की तारीख में तीसरी बार मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म को मुल्क के सबसे बड़े अहदे से उतार दिया। उस वक्त ना तो इनकी दौलत काम आई और ना ही ताकत, क्योंकि वो सादिक और अमीन नहीं रहे। झूठे दावे और झूठे बयानात दिए गए सुप्रीम कोर्ट में। वज़ीर आज़म का अहदा ख़त्म होने के बावजूद आज नाजरीन नून लीग का मुशावरती इजलास वज़ीर आज़म हाउस में हुआ, जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी को उबूरी वज़ीर आज़म और शहबाज शरीफ को मुस्तकिल वज़ीर आज़म बनाए जाने का फ़ैसला हुआ। इसका मतलब ये है कि चाहे जो भी हो जाए, लेकिन इक़्तिदार की ताकत शरीफ ख़ानदान से बाहर नहीं जाने दी जा सकती। लेकिन शहबाज शरीफ के बाद आने वाले वज़ीर आला जो होंगे, क्या वो मुल्क के सबसे बड़े सूबे को शहबाज शरीफ की तरह हैंडल कर पाएंगे?
जबकि अब शरीफ ख़ानदान को नैब में भी केसेस का सामना करना पड़ेगा, जिसमें मजीद फाइल्स खुलेंगी और अगर हुदैबिया पेपर मिल्स और असगर खान केस भी दोबारा से खुल गया तो शहबाज शरीफ साहब भी शिकंजे में आ जाएंगे। जबकि मॉडल टाउन का केस भी ओपन हो सकता है और जस्टिस बाकिर नजवी की रिपोर्ट भी सामने आ सकती है। फिर ऐसी सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि क्या पानामा केस का फैसला नून लीग और करके शरीफ ख़ानदान की सियासत को क्या फिर इख्तिताम की जानिब लेकर जाएगा? इस पर आज हम डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में मेरे साथ डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हैं, ज़फ़र हिलाली साहब हैं और पीटीआई के रहनुमा फवाद चौधरी साहब हमें स्काइप पे ज्वाइन करेंगे। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, सुबह से एक ही सवाल जो है ना वो जहन में गर्दिश कर रहा है कि एक disqualified prime minister prime minister house को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं मुशावरती इजलास के लिए? अब उनके पास कोई ओहदा नहीं है, वो प्राइम मिनिस्टर नहीं है, वो एमएनए नहीं है, वो पार्टी के सदर नहीं रहे इलेक्शन कमीशन के कवानीन के मुताबिक, वो हमारी तरह एक आम शहरी हैं, तो वज़ीर आज़म हाउस कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं वो?
शाजिया, यहाँ इस्लामाबाद में बहुत इस वक्त अजब मामला है और यहाँ पर सूरत हाल ये है कि जो आपने बात की ना डिस्क्वालिफिकेशन की, वो डिस्क्वालिफिकेशन कुछ इस तरह से हुई है कि नज़र सानी की अपील अगर करते हैं तो उसके नतीजे में मियाँ नवाज शरीफ साहब अहल नहीं हो सकते।
हम्म।
यानी नज़र सानी की अपील की जो बात आज हुई वो आज इनके कानूनी मुशीरों ने कह दिया कि उसका फ़ायदा नहीं। अच्छा, बासठ तिरसठ को अगर हटा देते हैं असम्बली से तो जो पहले फैसला हो गया यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब का, मियाँ नवाज शरीफ साहब की नाअहलियत हमेशा रहेगी ताहयात। और तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट आज बताई गई है वज़ीर आज़म को उनके कानूनी मुशीरों ने, वो ये है कि वो ना सिर्फ वज़ीर आज़म या एम एन ए नहीं बन सकते बल्कि कोई पार्टी ओहदा भी नहीं रख सकते या किसी सियासी पार्टी के रुकन भी नहीं बन सकते।
ठीक है। यस। हम्म।
पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट 2002 के तहत वो मुस्लिम लीग नून के रुकन भी अब नहीं बन सकते। अच्छा, अब जब ये सूरत हाल डेवलप हुई, कल रात को जब आपसे बात हो रही थी तो यहाँ ये डिस्कशन हो रहा था कि वो पंजाब हाउस चले गए या मरी जा रहे हैं या लाहौर जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद हमारी बहन है और इंतहाई काबिल एहतराम है मरियम नवाज साहिबा के हवाले से खबर आई कि उन्होंने कहा है कि हम यहाँ से वज़ीर आज़म हाउस से नहीं जाएंगे और हम यहीं रहेंगे और हमें यहाँ से कोई आके निकाले। अच्छा, फिर उसके बाद फिर कुछ लोग पंजाब हाउस की तरफ चले गए, फिर गाड़ियाँ वापस चली गई, फिर पंजाब हाउस चले गए, क्योंकि यहाँ पे इस वक्त सूरत हाल ये है कि दो हुकूमतों की जो हाउसेस हैं, या इसको आप समझती हैं यकीनन, और बाकी यानी जो नाजरीन हैं और हिलाली साहब और सजाद मीर साहब ज़्यादा समझते होंगे, यहाँ पे जो जो बलूचिस्तान हाउस है वो भी मियाँ नवाज शरीफ साहब के ज़ेर इस्तेमाल है और पंजाब हाउस तो बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि पंजाब हाउस जो है वो बिल्कुल एक महल की तरह का एक बनाया हुआ है यहाँ पे।
हम्म हम्म। क्योंकि दोनों सूबों पे हुक्मरानी जो कर रहे हैं, वेरी ऑब्वियस।
अब वहाँ पर भी इजलास हो रहे हैं पार्टी के तम जी। अच्छा, पार्टी के लोग वहाँ ठहरे हुए हैं, बाकी वज़ीर आज़म हाउस में ठहरे हुए हैं, वज़ीरों ने गाड़ियाँ वापस नहीं की। वो आज अपने, यानी एक अजीब सा मामला मैंने आज चेक किया तो एक वज़ीर ने जो है एक फेडरल सेक्रेटरी को अपने यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर कॉलोनी, जो मिनिस्टर्स कॉलोनी है वहाँ पे बुलाया हुआ था, वो रिहाइश गाहें किसी ने खाली नहीं की, पेट्रोल वैसे ही चल रहा है। तो मुझे तो समझ नहीं आया कि, और आप तो वज़ीर आज़म हाउस कह रही हूँ, मैं कह पूरी मिनिस्टर्स कॉलोनी भरी हुई है और वो गाड़ियाँ अब इनसे कौन लेगा?
हम्म।
मैंने पूछा, मैंने एक, क्योंकि सारी पूरी पार्टी आई हुई थी तो कुछ
अब ये फिर इम्प्लीमेंटेशन कौन कराएगा डॉक्टर साहब? ये खाली कौन कराएगा? जो लोग इनको सल्यूट करते थे क्या वही आके खाली कराएंगे?
वो ये कह, वो ये कहते वो ये देखें, मैं यही बात कह रहा हूँ शाजिया, मैंने पूछा कि वो कह रहे हैं जी वज़ीर आज़म साहब तसादुम चाह रहे हैं, गालिबन वो चाह रहे हैं कि कोई आके हमें यहाँ से निकाले, कोई आए निकाले और तस्वीरें उतरें और ये सारा मामला हो कि निकाल दिया गया और ये हो गया।
यस
अच्छा, मैं इससे पहले कि एक बात आपको और बड़ी मज़ेदार बताऊँ, शाहिद खाकान अब्बासी साहब का किस्सा ये है कि वो 200 अरब डॉलर्स, 200 बिलियन, ठीक है, 200 बिलियन डॉलर्स के एलएनजी के स्कैम में नैब की इंक्वायरी हो रही है।
यस हम्म
वो पेपर मैंने थोड़ी देर पहले ट्वीट किए, आपने आपने भी शायद देख लिए हो। अच्छा, अब वो इंक्वायरी हो रही है तो वो शहबाज शरीफ को नहीं लाना वहां से, ये जो फड्डा करवाना है ना सारा, ये सारा का सारा करवाना है शाहिद खाकान अब्बासी, क्योंकि वो कतर से उनको, आपको पता है ना वो कतरी करेक्शन और वो एलएनजी के ठेके और सैफुर रहमान साहब भी, सैफुर रहमान साहब भी आए हुए थे आज मुस्लिम लीग के इजलास में,
जी बिल्कुल, और इन डील्स में शहबाज शरीफ साहब भी जाते रहे हैं उनके साथ। कतर शहबाज शरीफ साहब इन डील्स के लिए जाते रहे हैं।
जाते रहे वहां पे। अच्छा, अब मुसीबत ये है कि वो यानी वो कहें हमारा एक वजीर आजम, यानी सारे, अच्छा फिर यानी कहें कि जी ये देखें इसको भी निकाल दिया, वो तो इतना अच्छा था, इनके पास और बड़े अच्छे कैंडिडेट्स थे। तो मियाँ साहब जो है वो मेरे ख्याल से तसादुम के मूड में हैं। आज पीटीवी से उनकी तकरीर नशर हो रही थी, पीटीवी बराह रास्त उनको दिखा रहा था। आप पीटीवी देखें तो वो वही चल रहा है पीटीवी पे सारा सिलसिला, सेक्रेटरीज उनके मिनिस्टर्स को रिपोर्ट कर रहे हैं, खुद वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में।
हम्म
अदालत ने हुक्म दिया था कि फौरी तौर पे खाली करवाया जाए, वो खाली करने जा रहे थे, फिर उनके उन्होंने कहा कि नहीं हम यहाँ बैठेंगे, और वो चाहते हैं गालिबन कि कोई अस्करी अदारा आके उनको निकाले।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन मैंने फिर वो जो एम एन ए थे, मैंने कहा आपका क्या ख्याल है, वो कहते हैं यार ये भी हो सकता है कि पंजाब पुलिस ही आके हमें निकाल दे, एफ आई ए। वो एक बड़ी बड़ी अजीब सूरत हाल है इस्लामाबाद में सर।
अच्छा हिलाली साहब, आज लोग ये बड़ा सवाल करें कि शाहिद खाकान अब्बासी ही क्यों इनकी चॉइस में है?
जी
और भी बहुत से लोग थे, चार पांच लोगों के नाम आ रहे थे। फिर कोई कह रहा था कि शायद इस वजह से कि इनसाइडर है, एलएनजी एलएनजी की डील्स में शामिल रहे, और और अगर किसी को ये वज़ीर आज़म आर्जी तौर पर बनाएंगे तो शायद कोई एक्सेप्ट ना करे कि 45 डेज़ के लिए बने। चौधरी निसार का नाम इसलिए सामने नहीं आया। शाहिद खाकान अब्बासी ही की इनकी चॉइस क्यों है?
बिल्कुल सही कहा था डॉक्टर साहब ने और मुझे भी ख्याल ये है कि वो चाहते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है इसको कंट्रोवर्शियल बनाएं और एक आदमी को वो अपॉइंट कर रहे हैं जो शायद करप्शन के चार्ज में गया, इसलिए कि उधर कुवैत वो कतर में वो एहतसाब रहमान भी बैठा हुआ है, जो भी उसका एक्चुअल नाम है, ये उनका दोस्त, वो जिस किस्म का एहतसाब किया और फिर आके जरदारी के पैर पड़ा और कहने लगा माफ़ कर दो, मैंने ये गलती की और मैं ये नहीं करना था।
हम्म।
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक शहीद बन के, एक पॉलिटिकल शहीद बन के पब्लिक को तरफ जाना चाहते हैं, पॉलिटिकल मार्टर बनना चाहते हैं। मगर जो इनसे मैं सबसे ज़्यादा एक्चुअली, और ये सीरियसली मैं कहता हूँ कि ये फ़ौज को मलाइन करना चाह रहे हैं। ये तो इनका पॉलिसी अब सीधा साधा हो गया है, इन्होंने फ़ौज को मलाइन करना चाहते हैं, ये शहीद होना चाहते हैं, पॉलिटिकल शहीद इन मलाइनिंग दी आर्मी। ये कोई मजाक की बात नहीं है। और मैं आपको कहते हूँ ये, ये हद हो गई है। किधर है प्रेसिडेंट साहब जिसको कोर्ट ने कहा था जाके डेमोक्रेसी मेक श्योर के डेमोक्रेसी कंटिन्यूज, किधर है वो कैबिनेट सेक्रेटरी जो इस वक्त एक किस्म का अनऑफिशियल प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान को?
जमहूरी तौर पे बिल्कुल सिस्टम को आगे बढ़ाएं।
क्या उसको पता नहीं है कि जब एक आदमी को कहा जाता है by the Supreme Court you are no longer prime minister, एक लम्हा उसको नहीं ठहरना चाहिए और उसको पैक करके निकलना चाहिए। और दूसरी बात है, फॉर गॉड सेक, मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये कन्विक्शन,
अगर तो वाकई मरियम सफदर साहिबा ने ये कहा है ना, जिस तरह डॉक्टर शाहिद साहब कह रहे हैं कि कोई निकाल सकता है तो निकाल दे, तो इससे साफ जाहिर होता है कि पार्टी को इस दहाने पर पहुंचाने में किसका किरदार हो सकता है।
ये तो बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये
अगर तो वाकई मरियम ने कहा है, मरियम बीबी ने कहा है।
यस यस कहा होगा जरूर, और अगर ये कन्विक्शन और डिस्क्वालीफाइड डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता, मैं निकल आता कराची में, मैं फिर कहता कि वाकई लोग सच कह रहे हैं कि एक पंजाबी प्राइम मिनिस्टर को तुम निकाल को सुप्रीम कोर्ट का जरूरत ही नहीं निकालने के लिए। मैं फिर कहता कि ये जो सुप्रीम कोर्ट है ये मैनिपुलेबल है, ये इंडिपेंडेंट नहीं है। मैं फिर कहता, और बहुत सारे लोग इधर कहते हैं कि देखो देखो ये फैसला जो आ रहा है इसको वो उसको छुएंगे नहीं।
हम्म
मैं तो कहता हूं this is a God send ये फैसला, इसको तो हमें, मैं आपको बता नहीं सकता हूं कि क्या हम लोगों को, मैं तो शुक्र कर रहा हूं कि कम से कम हमारे इदारे, एक इदारा नॉन कंट्रोवर्शियल रहा है एंड एक्टेड इंडिपेंडेंटली। और मुझे बड़ी अफसोस हो रही है कि टेलीविजन प्रोग्राम्स में भी डिस्कस हो रहा है कि उसकी डिफाइंस होनी चाहिए।
हम्म
माय गॉड, आप समझ सकते हैं कि टेलीविजन प्रोग्राम डिफाई डिस्कस कर रहा है the pros and the cons of a man defying a Supreme Court decision.
Yes, मुझे ब्रेक लेने दें साहब, मुझे ब्रेक लेने दें।
ये किस किस्म के प्रोग्राम्स हैं भाई, इनको रोको।
नाज़रीन वापस आते हैं, मुझे नहीं है नाज़रीन, वापस आते हैं एक छोटे से वक्त के।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, पिछले नौ सालों से शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब संभाला हुआ है, ज़ाहिर है उन्हीं की कारकर्दगी है ना, जिस तरह उन्होंने पार्टी को मैनेज किया, 2013 के इलेक्शंस में भी उन्हें कामयाबी मिली, मरकज़ में भी इन लोगों ने हुकूमत बनाई। अब जब शहबाज शरीफ साहब मरकज़ में मुंतकिल हो जाएंगे तो आपको नहीं लगता कि पंजाब में झगड़े बनेंगे? ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब की तो कोशिश होगी हमज़ा शहबाज को बनाया जाए सीएम, लेकिन कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब खुश नहीं होंगे कि उनके हाथ से तो सब कुछ निकल जाएगा, मरकज़ भी निकल जाएगा और पंजाब भी निकल जाएगा। आपको क्या लगता है कि पंजाब में इनके पास ऑप्शन क्या रह जाएगी?
शाजिया, मेरा नहीं ख्याल कि शहबाज शरीफ साहब को चाहेंगे किसी भी तौर पे कि वो वज़ीर आज़म बने।
अच्छा।
मुझे आप ये बताएं ना कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक तो उनके मुकदमात हैं, दूसरे मामलात हैं, और मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि हमज़ा शहबाज जो हैं उनकी बेगम कुलसूम नवाज़ साहिबा से बातचीत बंद है, बातचीत बंद है, यानी इस तरह के ताल्लुकात हैं खान फैमिली में।
हम्म
और मुझे बताएं कि खातून अव्वल कौन होंगी फिर अगर शहबाज शरीफ साहब आ जाते हैं? तहमीना दुरानी साहिबा।
ये यही सवाल कल से उठाया जा रहा है कि पीएम अगर वो बन जाते खातून अव्वल कौन होगा?
ये सवाल ही पैदा नहीं होता। ये एक किस्म का ऐसे
<laughs> सवाल उठा रहे हैं लोग।
<laughs> ये ये जो है ये लॉली ये उन्होंने लॉलीपॉप दिया है। ये अगले 45 दिनों में झगड़ा, फसाद, हंगामा, जलसे करने, जलूस।
हाँ।
अब आप देखें ना, मुझे ये बताएं कि वज़ीर आज़म ये शाहिद खाकान अब्बासी नवाज शरीफ साहब से कहेंगे कि आप खाली करें वज़ीर आज़म हाउस। ये एक अजीब सी सूरत हाल है इस्लामाबाद में, एक कब्जा ग्रुप नहीं होता, पूरा <laughs> कब्जा ग्रुप बैठ गया इस्लामाबाद में।
हम्म
अब मसला ये कि उनको निकाले कौन, हटाए कौन, ब्यूरोक्रेसी जो है वो इधर कभी जा रही है, उधर जा रही है, हिल नहीं रही। मैंने आपसे कहा ना, फाइलें आज भी साइन करवाते रहे बैठ के बैक डेट डेट्स पे। मेरा ये ख्याल था कि अदालत के फैसले पे अमल दरामद फ़ौरन होगा, लोगों के नाम ई सी एल पे डल जाएंगे, ये होगा। ये पैंतालीस दिन का कोई चक्कर नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा, यदि आप खुद लाहौर में और मीडिया में सारे मामला समझती हैं, फैमिली में सूरत हाल ये है कि चौधरी निसार साहब से बातचीत बंद है बेगम कुलसूम नवाज साहिबा की।
हम्म
चौधरी निसार साहब को पसंद नहीं करती मरियम नवाज साहिबा।
मरियम, यस,
अच्छा, हमजा शहबाज जो हैं उनकी बातचीत बंद है बेगम कुलसूम नवाज साहिबा से। ख्वाजा आसिफ साहब जो मुल्क से बाहर गए थे, जो कल हमारी इतला थी, वो इसलिए बाहर गए थे कि उनको भेजा गया था कि नवाज शरीफ के मुशावरती इजलास में चूंकि बिठाना है चौधरी निसार को, तो कंडीशन ये थी कि उस इजलास में ख्वाजा आसिफ नहीं होंगे, इसलिए मुल्क से भेज दिया गया।
उनकी बातचीत बंद है चौधरी निसार को।
यानी ये तो हालात हैं। और अब उस इस पूरी उसकी उससे बातचीत नहीं है। ये कैसे मियाँ नवाज शरीफ, यानी उधर पूरी डायनेस्टी ख़त्म हो रही है मियाँ नवाज शरीफ साहब की, और मरियम नवाज साहबा का सारा वो स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल और ये वो सारा ज़बरदस्त हो गया, ख़त्म हो गया। तो इस पूरी सूरत हाल में आप क्या समझते हैं कि वो यहाँ पे बेगम कुलसूम नवाज साहिबा या वो तो इंतहाई मोहतरम है, उनको मैं सियासत में नहीं लाना चाहता, मरियम नवाज साहिबा वो हमजा शहबाज को पंजाब में और उनको यहाँ देखेंगी? ये तो ये तो ताकत का खेल है, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे दारा शिकोह और शाहजहां और वो
फिर क्या ऑप्शन है? यही तो मैं पूछ रही हूँ, ऑप्शन क्या ऑप्शन क्या है? <laughs>
जी वो औरंगजेब आलमगीर के बारे में इब्न इंशा ने लिखा था कि औरंगजेब आलमगीर दो ही काम करते हैं, या तो वो टोपियां सीते हैं और बाकी वक्त में भाइयों के सर काटते हैं।
हाँ।
तो मसला ये है कि <laughs> ये ये सियासत बड़ी सियासत और इक्तदार बड़ा खौफनाक होता है, इसमें सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो शहबाज शरीफ साहब को पंजाब से हटाएं।
अच्छा,
वो उनको भी वहाँ वो मेक श्योर करेंगे कि शहबाज शरीफ में रेफरेंस जल्दी खुलें, जल्दी रेफरेंस खुलें, हुदैबिया में शहबाज शरीफ डिस्qualify हो, इस दौरान जितना झगड़ा तसादुम है वो सारा का सारा शाहिद खाकान से हो।
<laughs>
अब रियासत क्या करती है, सुप्रीम कोर्ट क्या करती है, बाकी अदारे क्या करते हैं, वो देखना है।
हिलाली साहब, हम दोपहर
हुकूमत को इन्होंने बिल्कुल रोक दिया। और मैं मैं आपको सिर्फ एक, एक मजे की बात बताऊं, बात ये हुई है मियाँ साहब की आज जो एक एक दर्द भरी, मैं तो रो, आप यकीन करें कि एक रोना आ रहा था अंदर से, बिल्कुल वो देवदास नहीं होता, पारो मेरा कामा, वो बिल्कुल। अब मसला ये है कि मियाँ साहब उसको दो जज साहिबान डिस्क्वालीफाई कर चुके हैं जेआईटी से पहले, जेआईटी तो बाद में बनी है।
हाँ। हाँ।
वो सब वो 12 मिलियन दरम किधर गए, वो फ्लैट किधर गए। मियाँ साहब कह रहे हैं कि मैंने तो पैसे नहीं लिए बेटे से। अच्छा, वो वेज बोर्ड से बाकायदा उनकी स्लिप आ गई है कि जी इन्होंने तनख्वाह ली है।
नहीं आज भी कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह करप्शन की वजह से, अल्हम्दुलिल्लाह करप्शन की वजह से नाअहली नहीं हुई ना, उन्होंने बड़ा फख्र किया इस चीज़ पे कि करप्शन की वजह से नाअहली नहीं हुई मेरी।
<laughs> अब वो अजीब एक वो मैंने कहा ना वो और वो बैठे हुए हैं और वो बस बैठे हुए हैं, हमें कोई निकाले आके सदर ममनून हुसैन साहब कैसे कहेंगे इनको निकालो।
अच्छा हिलाली साहब हिलाली साहब दोपहर को जब हम ट्रांसमिशन कर रहे थे हमने तब भी तो ये सवाल उठाया था ना कि अगर शाहिद खाकान अब्बासी इतने अहल हैं कि वो 45 डेज़ के लिए प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं, इस मुल्क के सारा नज़्म नस्क चला सकते हैं, तो मुस्तकिल तौर पर क्यों नहीं बन सकते वो? हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको लाइन पे लें।
अगर नवाज शरीफ अगर नवाज शरीफ जिसका क्रेनियम कैपेसिटी मैं बार बार कहता हूँ बड़ा लिमिटेड है, अगर वो तीस साल तक तीन दफ़े प्राइम मिनिस्टर बन चुका <laughs> तो आप समझते हैं ये खाकान अब्बासी जो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस और पढ़ा लिखा है और सेंसिबल लगता है मुझे, वो पैंतालीस दिन नहीं चला सकता है?
देखिए
बिल्कुल चला सकता है, कोई भी चला सकता है। मैं कहता हूँ कोई है ही नहीं जो इनसे बुरा ना चलाए। इतना इसको चांस और अपॉर्चुनिटी मिले हैं और किस किस्म का स्क्वांडरिंग किया है इन्होंने अपनी, ये तो वो क्या कहते हैं, अपना कब्र इन्होंने खुद खोदा है। मगर मैं ये एक जानना चाहता हूँ, नंबर वन, लीगली इनको तो एक पार्टी का सरबराह बन ही नहीं सकते, एक पार्टी को वो एड्रेस ही नहीं करना चाहिए, ही is disqualified. Party अगर कोई लीगल उनको,
लेकिन वो तो पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे थे आज पंजाब हाउस में।
हाँ बिल्कुल, वो तो ही is incapable, वो तो करना ही नहीं चाहिए। मैं तो एक और बात पे हैरान हो गया हूँ शाजिया, कि देखिए तीस साल तक हमारे इदारे इनको पकड़ नहीं सके जब तक सुप्रीम कोर्ट ने एक ठीक ठाक जे I T नहीं बनाया।
हम्म
ठीक ठाक जे I T जिसमें जोर था, दम था, जिसमें करेज और अपनी कन्विक्शन का था, और जब जाके ये पकड़ा। भाई ये क्या कानून है हमारे कि तीस साल तक एक आदमी मर्डर कर सकता है, थगरी कर सकता है, गुलू बटों को चला सकता है, फ्लैट्स ओन कर सकता है, मनी लॉन्ड्रिंग कर सकता है, करप्शन कर सकता है, फौजरी कर सकता है, करता रहा है और आपने उसको पकड़ा ही नहीं। मैं तो इसलिए मैं आपको कहता हूं, एक प्राइम मिनिस्टर थी जिनको पकड़ने का उनको भी मौका था, वो भी नहीं किया। इसलिए अनफॉर्चुनेटली कि उनके जो रिश्तेदार थे वो खुद लगे हुए थे इस काम में।
हिलाली साहब, जीआईटी बनाने पे इसीलिए तो उन्होंने मिठाइयाँ बांटी थी कि अपने इदारे हैं, अपने बैंक हैं, अपनी एसईसीपी है, अपना अपना स्टेट बैंक है, अपनी एफआईए है, इसीलिए तो उन्होंने मिठाइयाँ बांटी थी, लेकिन गंगा उल्टी बह गई।
तो मेरे ख्याल में एक टाइम आ गया है, काफ़ी हो गया है। बिल्कुल जी, खुदा जी ये शुक्र करना चाहिए, हमें शुक्र करना चाहिए खुदा को कि हमें ऐसा एक मौका मिला प्योरली बाय चांस, नहीं तो ये बैठा हुआ था और अगला इलेक्शन भी खरीद लेता।
सही। अच्छा। हम्म सही।
आपको पता है इनका मोटो है, नोट लो और वोट दो।
अच्छा। ठीक है। डॉक्टर साहब एक और सवाल अब जहनों में आ रहा है कि अब ज़ाहिर नई काबीना बननी है, काबीना तहलील हो चुकी है, मुझे कहा जा रहा है ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद आके सवाल का ज़रा जवाब दीजिएगा। पुराने चेहरे ही हमें नई काबीना में नजर आएंगे, खासकर वो जो पनामा केस में शरीफ खानदान का दिफा करते रहे हैं। छोटे से वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, हम आपको एक आज प्राइम मिनिस्टर साहब के ख़िताब का एक छोटा सा हिस्सा दिखाते हैं जिसमें वो आज फिर से अपने ज़राए का जिक्र कर रहे थे कि अल्लाह ताला ने अगर उन्हें फैक्ट्रियाँ दी हैं, दौलत दी है, ज़्यादा दे दी तो उसके ज़राए भी दिए हैं, जिसका ज़िक्र वो कौमी असम्बली में भी कर सके कर चुके थे। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि जो पनामा केस चल रहा है, जीआईटी बनी, सुप्रीम कोर्ट बनी, इसमें ये सबूत सारे पेश क्यों नहीं कर सके, मनी ट्रेल उसमें पेश क्यों नहीं कर सके? ये ज़रा देखिए उन्होंने क्या कहा।
का शुक्र है, अल्लाह ताला ने बहुत दिया है, 1937 से दिया है, जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था। और अगर ये सब कुछ माशाअल्लाह अगर फैक्ट्री भी फैक्ट्रियाँ भी अल्लाह ने दी हैं और फिर घर भी दिए हैं अल्लाह ताला ने, तो अल्लाह ताला ने उसके ज़राए भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से दिए थे, जहाँ से ये सब चीज़ें बनी हैं।
हिलाली साहब, ये ज़राए का सबूत ना जिससे खिताब कर रहे थे उनको चाहिए, ना डॉक्टर शाहिद को चाहिए, ना आपने मांगा है, ना मैंने मांगा है। ये जीआईटी में अपनी मनी ट्रेल साबित नहीं कर सके, सुप्रीम कोर्ट में नहीं दे सके। मान लिया कि उन पर करप्शन चार्जेस जो थे वो साबित नहीं हो सके, लेकिन दूसरी तरफ हकीकत ये भी तो है कि वो जो मनी ट्रेल थी वो भी तो नहीं दे सके, ज़राए आमदन जीआईटी में सुप्रीम कोर्ट में साबित नहीं कर सके।
कैसे कर सकते शाजिया, ये कैसे कर सकते हैं जब पैसे इधर से गए हैं? ये कैसे हो सकता है कि इस आदमी ने इतने ही पैसे बनाए जब पावर में था? माने कि ये किस किस्म का बिजनेसमैन है कि जब तक
वो कह रहे हैं जब मैं पैदा नहीं हुआ था तब से ये सब कुछ है, उन्नीस सौ सैंतीस से, जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था सब कुछ तभी से है।
मैंने तो मैंने तो हाँ, मैंने तो काश के वो एविडेंस ले आते और बताते उनके महल किधर हैं, हम सब जाते विजिट करते और कहते हमारे प्राइम मिनिस्टर इस पैलेस में रहते थे। मैं तो समझता हूँ वो झूठे जो वो लोहार थे एक किस्म के, वो जूते के घोड़े वोड़े के वो जो जो होते हैं हॉर्स शू बनाते थे या ऐसे ही कुछ थे। ये तो बिल्कुल कुछ नहीं थे, इनका कोई ब्रीडिंग और बैकग्राउंड ही नहीं है। I am sorry I have to use the word breeding, मगर जब एक इंसान को आप देखते हैं इस तरीके से बातें करते हैं और इस तरीके से, माने मैं आपको दस मिसाल देता हूं कि उन्होंने तकरीरें में किस किस्म की गलतियां की हैं जो लोग असेंबली में हंसने लग गए। एक दफ़े जिम्बाब्वे में उन्होंने जाके तकरीर पढ़ रहे थे और कहने लगे aid has been stopped by us. वो कह रहा oh I am sorry I mean the US. मैंने एक दफ़े पता नहीं तुर्की में उतरे और पता नहीं क्या बोंगे हमारे उधर। This man, I mean माफ़ करिए, अब हम खुला बात इसलिए कर सकते हैं कि इनका कोई रूल और इनका कोई हमारे पे दबाव नहीं है, और शुक्र है कि मेरे पास तो कभी दबाव नहीं था, मगर हाँ मैं तो हर वक्त करता था, मगर शुक्र है, बस शुक्र है इनके, हाँ मैं करते रहे और I am thankful कि आप लोगों ने इतना सेंसर नहीं किया।
नहीं, आप खुली बात तो पहले भी करते थे, आप पे क्या दबाव था? आप तो खुली बात पहले भी करते थे, डॉक्टर साहब भी करते रहे, आप भी करते रहे, इवन हम अपने प्रोग्राम में करते रहे।
मगर मैं सिर्फ आपको सिर्फ ये बात कहना चाहता हूं कि इस आदमी को खुदा के लिए don't you understand, ये हिंदुस्तान के साथ इनके इन्वेस्टमेंट्स हैं और ये कहते हैं करेंगे और रख रहे हैं। हिंदुस्तान और फैक्ट्रीज में इनके पैसे गए हुए हैं, चौदह बिलियन रुपया डॉलर इधर से हिंदुस्तान जाते हैं। कभी किसी को देखो किस तरीके से जाते हैं, क्यों जाते हैं, क्या वो सब रिश्तेदारों के पास जाते हैं कि और भी इन्वेस्टमेंट्स हैं।
हम्म
सैंतीस इंडियन नेशनल्स इनके फैक्ट्रीज में काम करते हैं और कहते हैं पावर प्लांट बनाते हैं। अच्छा भाई, अगर वो पावर प्लांट बना रहा है, आप उनको जाके प्रोटोकॉल देखते हैं, उनको रिसीव करते हैं and you give him and you उनको अलाउ करते हैं the facility to go all over Pakistan, कि हिंदुस्तान रिसिप्रोकेट करता है ये चीज़ पाकिस्तानियों को।
हम्म ठीक है,
माय गॉड, आई मीन आपने ये सब चीज़ देखा है तो हम लोग क्या करें जब एक वज़ीर आज़म ऐसे ऐसे चीज़ें करता है और हम फिर जाके हिंदुस्तानियों को कहते हैं तुम मुसलमानों के साथ क्या कर रहे हो, तुम पाकिस्तान और कश्मीरियों के साथ क्या कर रहे हो। Not a word.
ठीक है।
गुलबशन तो इनका is a man, in, इनके।
फवाद चौधरी ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। फवाद, आवाज़ आ रही?
जी जी बिल्कुल आवाज़ आ रही है।
फवाद, मुझे लग रहा है कि कल की सेलिब्रेशन में अभी तक आप बिजी थे, जो हमारे प्रोग्राम में आधा घंटा आप लेट हो गए हैं।
जी जी वेरी सॉरी, वो मैं असल में आज झेलम हूँ और यहाँ पे हमने ज़रा एक रैली निकाली थी सेलिब्रेट करने के लिए।
अच्छा ठीक है, ठीक है, अच्छा ठीक है फवाद, वैसे हम इस पे तो पहले बात कर चुके हैं कि वज़ीर आज़म के पास औहदा भी नहीं रहा, वो वज़ीर आज़म हाउस भी इस्तेमाल करते रहे। आज मुशावरती इजलास में आप लॉयर हैं, कानून जानते हैं, क्या इस पर कोई कानूनी कार्रवाई हो सकती है? मैंने सोचा था आप प्रोग्राम में शुरू में आएंगे तो आपसे पहले सवाल मैं ये करूँगी, आप बेहतर तौर पर बता सकते हैं क्या इस पर कोई कानूनी कार्रवाई हो सकती है या वाकई कोई ज़बरदस्ती आएगा और इनको कहेगा कि अब आप ये यूज़ नहीं कर सकते? मरियम बीबी कह रही हैं कि आए कोई आए तो हमें निकाले आके, कोई निकाल सकता है तो निकाल ले।
नहीं, मेरा ख्याल है कि ट्रेडिशंस होती हैं, कुछ ट्रेडिशंस खुद ही फॉलो करनी चाहिए। कोई इज्जतदार ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो भी होगा उसको कुछ ये तो नहीं कि आप उनको ज़बरदस्ती निकालें, लेकिन बहरहाल कुछ अपनी ट्रेडिशंस होती हैं, कुछ अपने ख़ानदानी बातें होती हैं, उन पर अमल करना चाहिए। जब आप रह नहीं रहे तो फिर नहीं रहे। यहाँ पे तो लोग थे जो सुबह नोटिफिकेशन मिला है, शाम को उन्होंने सामान उठाया, अपने घर को चले गए हैं। बड़े बड़े लोग हैं जिनको बड़ा फिर बाद में ख़राब होके निकले हैं, बट उम्मीद रखनी चाहिए वो चले एक आध दिन में खाली कर देंगे। बार और ये तो ज़्यादा बुरी बात है कि आप अपनी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग भी सरकार के खर्चे पे करते हैं।
हाँ
और इन्होंने आपने देखा होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी पीआईडी में होती थी, जहाँ पे के बिस्किट भी जो है सरकार के पैसों से जाते हैं।
हम्म।
तो ये प्रॉब्लम है पीएमएलएन में, और इनका एक भी रुपया खर्च करके ये राज़ी नहीं है अपनी जेब से, और अपना इनका ना कोई फंडिंग का सिस्टम है ना कुछ है, सरकार के ख़जाने पे माशाल्लाह सबके सब चल रहे हैं।
ठीक है। अच्छा फवाद, अब जिस तरह ज़ाहिर आप भी जानते हैं शहबाज शरीफ साहब को मुस्तकिल प्राइम मिनिस्टर बनाने का फैसला किया, ज़ाहिर है एन ए वन ट्वेंटी से वो इलेक्शन लड़ेंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा पी टी I की स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं, क्या इस इलेक्शन को कंटेस्ट करने के लिए, लड़ने के लिए पी टी I को स्ट्रैटेजी बना रही है?
जी बिल्कुल, पीटीआई ने पूरी स्ट्रेटजी बनाई है, खुद इमरान खान कैंपेन चलाएंगे डॉक्टर यास्मीन राशिद की, और हमने एक बेहतरीन पढ़ी लिखी खातून जो है उनको किया है शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ इस हल्के से। मेरा ख्याल इनसे बेहतर कैंडिडेट मुमकिन नहीं था। बहुत पीटीआई प्रोफेशनल हैं, डॉक्टर हैं और बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं, और कैंपेन उनकी इंशाल्लाह इमरान खान खुद चलाएंगे। तो अब बाकी फैसला तो ज़रा लोगों ने करना है, वो देख लें, एक तरफ वो है, एक तरफ एक ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स होगी, तो एक पीटीआई का भी एक अच्छा टेस्ट होगा कि क्या लोग जो है वो तैयार हैं एक रेवोल्यूशन और इस तरह का एक
हाँ।
जी।
बहुत एक बहुत ज़बरदस्त इलेक्शन होगा। मुझे मुझे बड़ी खुशी है डॉक्टर यास्मीन की नॉमिनेशन के ऊपर, because मुझे एक तो खातून है और बहुत दबंग खातून है।
सही।
I am really
हम्म।
जी हाँ, खुद जो डोर टू डोर जाके वो जिस तरह कैंपेन करती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, यही बात मैं आपसे करने वाली थी कि जिस तरह हम बात करते हैं कि लोगों में अवेयरनेस आ चुकी है कि करप्शन के ख़िलाफ़ एहतसाब होना चाहिए, चाहे वो कोई भी ख़ानदान हो, तो आपको लगता है कि एन ए वन ट्वेंटी के जो ये होने जा रहा है इलेक्शन, इसमें पता चल जाएगा कि अवाम का रुख किस तरफ है और ये सेट करेगा 2018 का इलेक्शन, लोगों का माइंडसेट बताएगा?
देखिए, मुझे तो पता नहीं ये इलेक्शन तक क्या हालात पैदा करते हैं वफाक में, क्योंकि मैंने मुझे तो नहीं, जितना मैंने देखा है एग्जाइल के दिनों में, मियाँ नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज साहिबा और बेगम कुलसूम नवाज साहिबा शहबाज शरीफ साहब को देखेंगे वज़ीर आज़म हाउस में। ये तो उस वक्त धरने के दौरान ये तो अपने ये तो कहते कि इस्तीफ़ा दे दें।
अच्छा, आप तो ये चीज़ मानने को तैयार ही नहीं है। चलिए फ़र्ज़ कर लें <laughs> अगर, चलिए आप फ़र्ज़ कर लें, अगर आपको नहीं लगता वो लड़ेंगे।
आ, नहीं हो, चल जी नहीं, पहले तो ये अभी 45 दिनों में मेरे ख्याल से शाहिद खाकान अब्बासी साहब के ऊपर रेफरेंस खुल जाएंगे और ये सारा मामला यहाँ ख़राब हो जाएगा, तसादुम की फ़ज़ा होगी।
हम्म।
ये पूरा का पूरा पंजाब पुलिस यहाँ पर इस्लामाबाद ले आए हैं और यहाँ पर वो इनको सर्व कर रहे हैं, कभी मरी, कभी एक हाउस, कभी दूसरा हाउस, हेलीकॉप्टर, ये सारा। अब ये ये सारे वसाइल वहाँ पे खर्च होंगे। अच्छा डॉक्टर, मुझे उस एन एन ए वन ट्वेंटी की ज़्यादा जो है वो डायनेमिक्स नहीं पता, लेकिन मैं इतना सिर्फ कह सकता हूँ डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के बारे में कि वो मेरी टीचर रही हैं इत्तेफाक से।
अच्छा।
और मैंने गायनोकोलॉजी की किताब जो है, हाँ बड़ी ज़बरदस्त, मेरी तो वो एज ए टीचर मैं उनको रिस्पेक्ट करता हूँ, तो ज़ाहिर है मैं तो उनको जानता हूँ। ज़बरदस्त किस्म की वो टीचर रही हैं हमारी। हमने उनकी किताब अब आज तक मेरे ख्याल से पता नहीं कौन सा एडिशन आ गया उसका, लेकिन one of the best books जो लिखी है उन्होंने गायनोकोलॉजी में, वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की तमाम मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई जाती है और मैंने सुना इंडिया में पढ़ाई जाती है। तो मैं तो इस हवाले से उनकी इज्जत करता हूँ, अच्छी कैंडिडेट हैं।
ज़बरदस्त।
मैं क्या कहूँगा, मेरी टीचर रही हैं तो यानी मैं तो विटनेस हूँ एज ए स्टूडेंट उनका कि वो बहुत अच्छी टीचर रही हैं।
लेकिन लेकिन हमें तो ये देखना है, हमें तो ये देखना है ना कि इस सारे एपिसोड के बाद लोगों का माइंडसेट बदला कि नहीं बदला।
बाकी उस जगह की जो डायनेमिक्स हैं वो मुझे नहीं पता।
ये एन ए एक सौ बीस का इलेक्शन बहुत बड़ा इम्तिहान होगा लोगों के लिए।
मैं मैं एक एक बात सिर्फ आपको एक बात <coughs> शाजी, एक बात शाजी आपको एक बात सिर्फ बता दूं, एक बात सिर्फ, ये आपको पता है जो रेफरेंसेस, मुझे एक और बात किसी ने आज बताई, मैंने कहा यार ये क्यों नहीं छोड़े वजीर आजम हाउस और ये मिनिस्टर्स कॉलोनी, सारे वजीर बैठे हुए हैं, मिनिस्टर्स कॉलोनी पे कब्जा है, काबीना नहीं है, वो अपने बैठे हुए हैं सारे।
जी जी।
तो अजीब व गरीब मुझे किसी ने बात की, उन्होंने कहा जी ये जो फवाद ज़्यादा कानून को समझते हैं ये ज़्यादा बताएंगे। उन्होंने कहा ये जो छः रेफरेंसेस हैं नैब के, इनको खोलने का अदालत ने हुक्म दिया है, उनमें गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं और बेल बिफोर अरेस्ट करवा लेनी चाहिए।
हम्म।
और उसमें एक केस इतना अजीब व गरीब है, वो ये केस है कि जो जाती उम्र में घर है। अच्छा मैं तो केस की डिटेल्स पढ़ के पर परेशान हो गया। मियाँ नवाज शरीफ साहब का जो एक रेफरेंस है वो ये है कि इत्तेफाक फाउंड्री के चार अरब रुपया गालिबन इन्होंने कर्जा लिया और वो उसके बाद डिफ़ॉल्ट हो गया, यानी दिवालिया निकल गया और वो वापस नहीं कर सके कर्जा। लेकिन उनकी जो रिहाइश गाह है माशाअल्लाह, जो झोंपड़ी है छोटी सी जाती उम्रा में, वो 401 केनाल पे है। मैंने डॉक्यूमेंट 401 केनाल पे जब आपकी इत्तेफाक फाउंड्री जो है वो दिवालिया निकल गया था, बैंक को आप कर्जा नहीं दे सकते थे, तो आपने 401 केनाल के ऊपर जाती उमरा की रिहाइशगाह तामीर की।
हम्म। घर कैसे महल कैसे बना लिया? यस यस।
ये दो तो ये रेफरेंसेस ये अजीब यानी यानी मैं हैरान हूँ कि किस किस्म के लोग हैं इस मुल्क में, और वो कह रहे हैं कि मैंने अच्छा ये अकामा अकामा तो वो वहाँ पर स्विट्ज़रलैंड के अंदर आपने पैसे भेजने हो तो अकामा लेते हैं, और यानी ज़ाहिर है आप रेजिडेंट शो करते हैं अपने आप को कि मैं यूएई का रेजिडेंट हूँ, और
हम्म। वो नवाज शरीफ साहब ने वाज़े कर दिया ना कि लंदन आना जाना जला वतनी के दिनों में इसलिए उनको मुश्किल होता था, छः महीने का वीज़ा मिलता था, इसलिए उन्होंने दुबई का काम लिया।
मैंने जलावतनी देखी है पूरी, मैं कल आपको कल परसों पूरी कहानी सुना दूंगा।
मुझे ब्रेक लेने दें, ब्रेक लेने दें, ब्रेक लेने दें, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेते हैं।
जलावतनी में हमने देखा है मियाँ मियाँ साहब को हमने देखा है जलावतनी में, मियाँ साहब जब।
नाज़रीन नाज़रीन वापस आते वक्फे के बाद।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। फवाद, नून लीग की जानिब से रिव्यू पिटीशन में जाने की बातें की जा रही हैं, आप माहिर कानून हैं, आप बेहतर तौर पर बता सकते हैं। पांच जजों का मुत्तफ़िका फ़ैसला, वज़ीर आज़म, साबिक वज़ीर आज़म साहब की नाअहली, क्या इसमें रिव्यू पिटीशन की ऑप्शन है नून लीग के पास?
जी, रिव्यू की, की तो ऑप्शन है, कानूनी ऑप्शन है, वो उन्हें ज़रूर जो है वो यूज़ करनी चाहिए। और सही बात है, जो आइन को एडहियर करना चाहिए, आइन के मुताबिक उनके पास ऑप्शन है, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अलबत्ता ये बात अलहदा है कि मेरे ख्याल में उनको रिव्यू पहली जजमेंट के ख़िलाफ़ जाना चाहिए था, वो उसके ख़िलाफ़ नहीं गए। उसके बाद जे I T पे ऑब्जेक्शन नहीं लिए। उस वक्त तो आपको पता है वो मिठाइयाँ बांट रहे थे और सारे बहुत खुश भी थे। अब उसको एक्सेप्ट करके महज इसलिए रिव्यू में जाना कि फैसला हमारे खिलाफ आया है, ये आमतौर पे कोई ग्राउंड तो नहीं होगी, लेकिन बहरहाल ऑप्शन तो उनके पास है, they can always file that petition. लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये मेंटेनेबल होगी या कोर्ट्स में इस तरह से उनको सुना जा सकेगा, ये मुश्किल है। इस, इस मामले में मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होगा।
ठीक है हिलाली साहब, ब्रेक से पहले जो मैंने सवाल छोड़ा था कि अब ज़ाहिर नई काबीना बनेगी, तो क्या इस नई काबीना में पुराने चेहरे ही नज़र आएंगे, खासकर वो जो बड़ा दिफा करते रहे हैं शरीफ ख़ानदान का, सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी आकर एक अदालत लगती थी।
यार दानियाल दानियाल को बना दे, बाकी किसी को बनाए ना बनाए, प्लीज खुदा के लिए।
<laughs> अच्छा, उनको ज़रूर इसका जो है ना वो तोहफ़ा मिलना चाहिए।
मैं
<laughs> हिलाली साहब
कोई तो हो।
मैं आपसे ये पूछना, शाजिया शाजिया आप प्री आप समझती हैं कि इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिलेगा, इनको मेजॉरिटी वोट पार्लियामेंट में मिलेगा?
जी जी हाँ, ये भी ये भी क्वेश्चन।
माने कि उन लोग जो एक आदमी जो डिस्क्वालीफाई हुआ है, जिसको यूनिवर्सली कहा गया है कि ये क्रुक है, ये झूठ बोला है, ये टेम ये हर किस्म के
लेकिन वो पार्लियामेंट में तो मेजॉरिटी मेजॉरिटी के साथ है ना, अक्सरियत उनकी जमात की, तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में क्या मुश्किलात हो सकती हैं हिलाली साहब?
कानून को तोड़ा है, उनके रिकमेंडेशन पे नहीं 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 तो मुश्किलात तो होना चाहिए ना शाजिया कि एक एक इंडाइटेड फेलन जाके कह रहा है मेरा रिकमेंडेशन ये है कि पांच सात और लोगों को रखें जो मेरे ही तरह डिस्क्वालीफाई शायद हो सकें, जो मेरे ही तरह उनके खिलाफ दस बारह केसेस खुलने आए हैं।
अक्सरियत जी हाँ, काफ़ी अक्सरियत जी।
क्या कोई जिम्मेवार पार्टी ऐसे आदमी की बात सुन सकती है? और इस टोली और इस टोला जिसने उनको अपलोड किया है, ताली बजा के कहा है हम तुम्हारे साथ हैं, चोरी करते रहो। मैं मैं समझ नहीं आ रहा हूं कि किस शक्ल और किस फेस से ये पार्लियामेंट में आएंगे और कहेंगे कि हाँ इस आदमी के रिकमेंडेशन पे ये जो हैं ये बारह लोग खड़े हुए हैं आपके आगे, हमें आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दें, या एक आदमी खाकान अब्बासी जिसके ख़िलाफ़ जैसे डॉक्टर साहब ने कहा था पता नहीं कितने अरबों खरबों का केस है, मैं नहीं समझता कि ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस आसानी से, आखिर हम सब पाकिस्तान को चाहते हैं। Finally we love this country ना, ये मुल्क है और कोई नहीं है, ये मुल्क है हमारा।
डाउट नहीं है, डेफिनेटली इसमें तो कोई डाउट नहीं।
तो क्या हम ये इस मुल्क को इनके हाथ में देंगे? ये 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 जो ये जो लीग है, ये जो नवाज लीग है, इनको सोचना चाहिए और और उनको भी सोचना चाहिए।
ये तो आप कह रहे हैं ना, ये तो ये तो आप कह रहे हैं, हम कह रहे हैं, लेकिन डॉक्टर साहब मेजॉरिटी के साथ है, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में क्या मुश्किलात हो सकती हैं इन्हें?
जी कैसे पता मेजॉरिटी है?
देखें, खुर्रम दस्तगीर साहब थे, एहसन इकबाल साहब का नाम चल रहा था, वो सेनेट में नहीं, वो वो भी नेशनल असेंबली में।
वन सेवनटीन की सीट्स हैं। हाँ।
बेशुमार लोग हैं मुस्लिम लीग नून में, यानी जो आ सकते थे आराम से।
हाँ।
मैं जो बात कर रहा हूँ ना शाहिद खाकान अब्बासी साहब की, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं वो उनको उनका फ़ौरन ही मामला चैलेंज हो जाएगा फ़ौरन। मेरे ख्याल से कागजात नामजदगी के ऊपर जो एतराज़ात लगते हैं उसी दिन एतराज़ात जो है वो आ जाएंगे। दूसरी बात यह है कि मियाँ, असल बात जो है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब का जहन तसादुम पे चला गया है और गुस्से में है, वो गुस्से में है और तसादुम चाह रहे हैं।
अच्छा,
अच्छा, अब तसादुम का जब मसला हो ना कि जमहूरियत, यानी मैं नहीं तो कोई भी नहीं, मुझे अगर इस मुल्क में अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर जमहूरियत का बोरिया बिस्तर गोल हुआ तो उसके ऊपर सबसे ऊपर नाम लिखा जाएगा मियाँ नवाज शरीफ साहब का। वो चाह रहे हैं कि किसी तरह से सियासी शहादत मिले।
सियासी शहीद। हम्म।
अच्छा, वो सियासी शहादत नहीं मिल सकती मौजूदा सूरत, किसी को भी नहीं मिल सकती। वो कि ये मामला करप्शन का है, खालिस करप्शन का मामला है। यानी मुझे ये बताएं, वो कह रहे हैं कि बेटे के बारह जो जो है वो दरहम, अकामा का मसला था, कहानी थी वो बारह मिलियन दरहम की, वो कहाँ से आए कहाँ गए, मनी ट्रेल, वो किस्सा दूसरा था। मियाँ साहब अकामे के ऊपर एक दर्द भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने सुनी और मेरा मतलब मैं परेशान होकर देख रहा था। बात यह है कि असेंबली में ये जमहूरियत को बदनाम करवा रहे हैं, ये जाहिर कर रहे हैं कि देखो मैं किसी को भी खड़ा कर दूं, मुजरिम को भी खड़ा कर दूं, उसको देखो वोट डाल देंगे लोग। ये जमहूरियत को बदनाम करना है। आप पाक साफ अच्छे लोगों को ला सकते थे, लेकिन आपने फिर जाहिर किया। एक जमाने में मैं आपको बताऊं, ये बात लोग कहते थे कराची में और बाकी जगहों पर भी माजरत के साथ, वो कहते थे हम खंबे को भी खड़ा कर दें, हम कुत्ते को भी खड़ा कर दें, हमारे नाम पे वोट पड़ जाएगा।
ये भुट्टो साहब के ज़माने में ऐसा हुआ है, भुट्टो साहब के ज़माने में ऐसा हुआ है कि जिसको भी खड़ा कर दे नाम भुट्टो साहब के नाम पे मिलते रहे वोट लोगों को।
इससे ज्यादा कोई तज़हीक हो सकती है जमहूरियत की? नहीं, कितनी तज़हीक तज़हीक है, तज़हीक है कि कुत्ते को भी खड़ा कर दें तो वोट दे देंगे लोग। ये क्या बात हुई? उसका किरदार नहीं देखेंगे, ये नहीं देखेंगे कि वो चोर है, ईमानदार है, अच्छा है, बुरा है। आप मेरे नाम पे मियाँ साहब ने कह दिया कुत्ते को खड़ा, कुत्ते को वोट दे देंगे लोग। ये किस तरह की बातें करते हैं लोग? ये इसीलिए तो जमहूरियत बदनाम हो रही है। आप जब अच्छे लोगों को नहीं लाएंगे और वो जब पकड़े जाएंगे और फिर आप मनी लॉन्ड्रिंग करेंगे और जालसाजी करेंगे और ये सईद खान का नाम और फलाना और जफर हिजाजी और ये सारे जो पड़े हुए हैं सारे जेलों में और जिन्होंने जाना है आने वाले दिनों में, तो जमहूरियत तो वैसे ही जलील करवा रहे हैं मियाँ साहब। मैं जब चाहता हूँ कि जमहूरियत मजबूत हो, जमहूरियत जलील होगी जब आप ऐसे लोगों को नॉमिनेट करेंगे।
सही डॉक्टर साहब, क्लोजिंग का टाइम हो गया, आप नई काबीना बनते हुए देख रहे हैं, नई काबीना में नए चेहरे देख रहे हैं।
नई काबीना देखिए, मैं एक मेरी बात सुने, मियाँ नवाज शरीफ वजीर आजम हैं अभी, वो रहेंगे वजीर, वो जहनी तौर पे आज आपने देखा नहीं है प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सारे बैठे हुए थे, एक एक मियाँ साहब दरबार साहब बना हुआ था, सारे बैठे हुए, मियाँ साहब जहनी तौर पे वजीर आजम हैं, वही रहेंगे।
जी। हमें तो आईनी और कानूनी तौर पे देखना है ना डॉक्टर साहब, हमें तो आईनी और कानूनी तौर पे देखना है ना, वो तो अपने जहन में बैठे।
शाहिद खाकान अब्बासी साहब मुझे नहीं नहीं कानूनी फैसला वो वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब को चाय पिलानी, कोई खाना खिलाना, कोई उनकी खिदमत, मियाँ साहब <laughs> आप मियाँ साहब ही हैं, मियाँ साहब ही बैठे हुए हैं अभी तक।
सही, ठीक है
मसला ये है कि या तो मियाँ साहब जहनी तौर पे उस, जी जी।
ठीक है ठीक है। फवाद लास्ट क्वेश्चन, पनामा का हंगा, ठीक है लास्ट क्वेश्चन बिल्कुल। फवाद, पनामा का हंगामा तो हुआ ख़त्म, कल परेड ग्राउंड में आप लोग यौम तशक्कुर मनाने जा रहे हैं, आइंदा की कोई स्ट्रैटेजी, कोई लाया अमल इस हवाले से खान साहब कोई कुछ, कुछ ऐलान करने वाले हैं कि पनामा से हट के भी आप कुछ करेंगे आप लोग?
जी बिल्कुल, का फिर वो कल इंशाल्लाह अनाउंस करेंगे अपना अगला जो लाए अमल है उसको, उसका ऐलान करेंगे। और उसके साथ साथ अभी ये पनामा का हंगामा ख़त्म नहीं हुआ, ट्यूसडे को इसमें हुदैबिया का जो अपील है वो फाइल हो रही है सुप्रीम कोर्ट में, जो नैब ने करनी है, क्योंकि उस दिन उनका वो आखिरी दिन है जिसको फाइल करने का सुप्रीम कोर्ट में। उसके बाद जो छः रेफरेंसेस इसमें आने हैं, तो अभी मामला चलेगा।
ठीक है
और ये लोग जो कह रहे हैं करप्शन में नाअहल नहीं हुए, उनका शौक भी तो पूरा होना है ना अभी।
<laughs> ठीक है, बहुत शुक्रिया फवाद आपका, डॉक्टर शाहिद मसूद, ज़फ़र हिलाली साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के लिए नाज़रीन फीडबैक देते रहिए। Night Editioin से शाजिया ज़ीशान को इजाज़त दीजिए, आप बात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।